दोस्तों अगर आप एक वीडियो देख रहे हैं तो दोस्तों आपने mutual fund के बारे में जरूर सुना होगा लोग दोस्तों यहाँ पर लोग अपने salary में से कुछ-कुछ हिस्सा mutual fund में निवेश करते हैं तो कुछ ही सालों के बाद एक बहुत अच्छा खासा return उनको मिल जाता है पर दोस्तों यहाँ पर question आता है कि हम अपने लिए एक अच्छा mutual fund किस तरह से चूच कर सकते हैं दोस्तों तो इसी question का हल करने के लिए हम आपके लिए लाए है State Bank of India याने कि SBI के तीन सबसे बहतरीन mutual fund दोस्तों इन तीनों में से अगर आप किसी भी mutual fund में investment करेंगे तो आपका पैसा पांच साल में तीन गुना हो सकता है दोस्तों हला कि जो तीसरा mutual fund वो सबसे important है महानी कि अहाँ पर अगर आप एक लाख रुपे investment करते हैं तो पांच साल के अंदर आप तीन लाख रुपे मिल सकता है दोस्तों तो दोस्तों हमरे लिस्ट में सबसे पहला जो mutual fund है State Bank of India का वो है दोस्तों SBI PSU Direct Plant Growth इसका अगर हम पिछले 5 साल का average return के बात करें तो पिछले 5 साल में इसने 26.53% का average return दिया है इस fund का थोड़ा detail में जाए तो देखे इसमें लोगों ने 3071.3 करोड का investment क्या है यहाँ पे आप सिर्फ 500 रुपे से अपना investment स्टार्ट कर सकते हैं इसके return के बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आप 5 साल पहले 1 लाख रुपे का निवेश करतें तो आज की date में वो बढ़के 3,24,315 रुपीज हो गया होता दोस्तों चलिए आप बात करते हैं आपने दूसरे mutual fund की जिसका नाम है दोस्तों SBI का long term equity fund direct plan growth आप क्योंकि एक long term plan है दोस्तों तो यहाँ पे 3 साल का lock in period है 5 साल का इसका average return 24.98% है दोस्तों तो यहाँ पे इसको 5 सार का rating मिला है और इसमें लोगों ने आप तक 23,887.6 पर करोड रुपीज का investment किया है जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों इस fund में भी आप सिर्फ 500 रुपे से अपने investment स्टार्ट कर सकते हैं अगर आपने यहाँ पे पिछले 5 साल पहले एक लाख रुपे का निवेश किया होता तो आज की date में आपको 3,4932 रुपीज मिल गया होता दोस्तों अब बात करते हैं दोस्तों तीनों में से सबसे important fund की जिसका नाम है दोस्तों SBA का Contra Direct Plan Growth यह इसका दोस्तों return सबसे ज़्यादा है इसका 5 साल में पिछला इसका average return 29.35% का रहा है दोस्तों इस fund के थोड़ी detail में बात करें तो इसको भी दोस्तों 5 स्टार का rating मिला है इसका fund size 30,520.42 करोड है दोस्तों इस fund में भी आप सिर्फ 500 रुपे से अपना investment स्टार्ट कर सकते हैं यहाँ पर अगर आप पिछले 5 साल में दोस्तों अगर एक लाख रुपे का निवेश किये होगे तो आज की date में आपके पास 3,62,103 रुपीज होता दोस्तों दोस्तों हमरे analysis के हिसाब से SBI का सबसे अच्छे fund है अगर आप यहाँ पर investment करना चाते हैं तो अपने investment advisory यानि कि सेवी registry advisory से जरूर संपर करें जो mutual fund है दोस्तों वो थोड़ा सा risky होता है हमरे वीडियो का जो motive है दोस्तों वो सिर्फ आपको educate करना है अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइब करें आपका दिन मंगल माई हो धन्यवाद दोस्तों